Zerodha में share buy aur sell kaise kare, ये आपके लिए मैंने एक बहुत ही बेसिक वीडियो बनाया है। ये उन लोगों के लिए है जिन्होंने इससे पहले कभी भी Zerodha में आ, शायद अकाउंट खोला हो, नहीं खोला हो। बाय the way account नहीं खोला हो तो नीचे लिंक है, वहाँ से आप खोल सकते हैं। तो इसमें हम देखेंगे कि आप कैसे शेयर खरीद सकते हैं Zerodha में और कैसे उसे बेच सकते हैं जब भी बेचना चाहे। तो चलिए मैं आपको अपनी फ़ोन स्क्रीन पे मैं लेके आता हूं। तो सबसे पहले आपको जो है वो Zerodha की kite ऐप आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी। तो आप अगर यहाँ से जो है वो kite Zerodha आप सर्च करेंगे इस तरह से, तो ये देखिए, ये आप लोगो यहाँ पे ये, ये वाला लोगो जो है ये आप देख सकते हैं। तो इस वाले ऐप को जहाँ ये मेरा ओपन वाला जो आ, बटन आ रहा है, यहाँ पे आपको इंस्टॉल वाला बटन आएगा, उसको आप इंस्टॉल कर लीजिए। और इंस्टॉल करने के बाद आपके डेस्कटॉप पे इस तरह का kite नाम से जो है ऑप्शन आएगा, आप उस पर इस तरह से क्लिक करेंगे तो आपकी जो है ये kite ओपन होगी। मैंने इसमें बायोमेट्रिक लॉगिन लगा रखा है, आपने नॉर्मल लॉगिन होगा तो आप उससे लॉगिन करें। और सबसे पहले आपको ऊपर जो है ये यहाँ पे आपको इस तरह के ये जो है ये लिंक्स आपको यहाँ पे इस तरह से दिखाई देंगे। आपके केस में ये सारे खाली होंगे अगर आपने नई नई ऐप इंस्टॉल की है। इन्हें बोलते हैं वॉच लिस्ट, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप किसी भी वॉच लिस्ट में कहीं भी चले जाएं, मान लीजिए मैं अभी इस पे हूं, और जो भी शेयर आपको खरीदना है, सबसे पहले हम खरीदने की बात करेंगे, फिर हम बेचने की बात करेंगे। खरीद के भी दिखाएंगे आपको और हम बेच के भी दिखाएंगे। तो मान लीजिए जैसे हमको आ, अभी हम एग्जाम्पल के लिए ये बोलें कि हमको मान लीजिए SBIN यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का कोई शेयर खरीदना, मान लो एक शेयर खरीदना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे जाके और अगर उसका आपको टिकर पता है, जो है हर शेयर का एक छोटा टिकर होता है, वो जैसे S B S B I का है SBIN, तो ये आपको जो है दिख जाएगा। या आप कंपनी का नाम भी डालें, मान लो कंपनी का नाम अगर मैं ICICI डालता हूँ तो ICICI के जो है सारे वो आ जाएंगे, HDFC डालता हूँ तो, तो इस तरह से आप कोई भी सर्च कर सकते हैं। तो अभी जैसे हम SBIN यहाँ पे हम ऐड कर लेते हैं, तो ये SBIN जो है वो मैंने यहाँ पे टिक कर दिया है, ये प्लस वाला बटन, तो ये भी चेक मार्क आ गया, यानी ये मेरे वॉच लिस्ट में ऐड हो गया है। अब मेरी वॉच लिस्ट में ये सबसे नीचे ऐड हुआ है, लेकिन अगर आपके इसमें कोई और वो नहीं है तो सबसे टॉप में ही आपको दिख जाएगा। तो यहाँ मैं इस पे मैं क्लिक करता हूँ। देखिए ये जो है इसको आप खींच के ऊपर को ले जाएं इस तरीके से, तो ये बड़ा हो जाता है। इसमें थोड़ी चीज़ें हैं जो मैं आपको समझा देता हूँ। बाय और सेल बटन जो है वो आपको क्लियरली दिखाई दे रहा है कि बाय यानी आप खरीदेंगे, सेल यानी आप बेचेंगे, ठीक है। इसका चार्ट देखना चाहें तो ये व्यू चार्ट का जो बटन है, इसमें आप इसका कैंडलस्टिक चार्ट बोलते हैं कि मार्केट कहाँ जा रहा है, कैसा जा रहा है, ये सारा आप इसमें स्टडी कर सकते हैं। तो अगर आपको टेक्निकल एनालिसिस करना हो तो ये चार्ट होता है। और भी बहुत सारी चीज़ें आपको देखनी हो कि किस तरह के ऑर्डर लोगों ने लगाए हुए हैं, तो ये जो है ये बिड ऑर्डर हैं और ये ऑफर ऑर्डर हैं, और आपको खरीदने के लिए इस बाय पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। अब आप ये ध्यान रखिए कि आपको क्या लॉन्ग टर्म के लिए खरीदना है या शॉर्ट टर्म के लिए। शॉर्ट टर्म के लिए मतलब इंट्राडे। अगर आप इसको आज ही खरीद के आज ही बेचना चाहते हैं तो आपको ये इंट्राडे वाला जो एम आई एस लिखा है आपको इसको सेलेक्ट करना पड़ेगा। लेकिन आप आज खरीद के आज के बाद कभी बेचना चाहते हैं तो आपको लॉन्ग टर्म पे सेलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। अभी इसके बाद दूसरी इंपॉर्टेंट चीज जो है वो है ये मार्केट और लिमिट। तो मार्केट जो है वो आपको बताता है कि इस समय जो भी मार्केट का प्राइस चल रहा है, जैसे आप टॉप में देख सकते हैं एनएसई में अभी 854.4 चल रहा है, बीएसई में अभी 853.7 चल रहा है। तो मैं यहाँ पे बीएसई सेलेक्ट कर लेता हूँ, आप दोनों में से किसी पे भी बाय कर सकते हैं। तो इस समय अगर मैं अपना ऑर्डर प्लेस करूंगा तो 583.25 के आसपास जो भी प्राइस होगा उस पे मुझे शेयर मिलेगा। लेकिन मैं चाहता हूं कि नहीं, मैं अपना प्राइस बताऊं कि मुझे शेयर जो है वो 580 पे आए तब खरीदो। तो मैं अपना लिमिट ऑर्डर यहाँ पे लगा सकता हूं और उसको बोल सकता हूं कि 580 में मुझे ये शेयर दे। तो ये है लिमिट और मार्केट, दोनों का जो फर्क है वो ये आपके सामने ये बता दिया। तो लिमिट में आप अपना प्राइस लगा सकते हैं, लेकिन लिमिट ऑर्डर में ध्यान रखें, जरूरी नहीं है कि प्राइस गिर के 580 पे आएगा ही। अगर आया तो ठीक, नहीं आया तो आपका शेयर खरीदा ही नहीं होगा। तो उस केस में हम क्या कर सकते हैं, हम ऐसा प्राइस लगा सकते हैं जो ऑलरेडी उसके आसपास हो। जैसे मैं 583 का प्राइस में लगा देता हूं या 582.9 का मैंने प्राइस लगा दिया, ठीक है। और मैंने ये लॉन्ग टर्म सेलेक्ट कर दिया, लिमिट सेलेक्ट कर दिया। बाकी आपको नीचे इन सबको अभी छूने की जरूरत नहीं है आपको। अब बाय करने के लिए ये जो स्वाइप टू बाय है इसको मैं यहां से खींच के राइट में ले जाके छोड़ दूंगा, ठीक है। अब ये बोल रहा है ऑर्डर प्लेस हो गया है। जो आपका ऑर्डर प्लेस होता है वो आपको यहाँ पे ओपन ऑर्डर्स में दिखता है। जब ये ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा, अब देखिए आपको बता रहा है कि लेटेस्ट प्राइस एलटीपी, एलटीपी का मतलब होता है लास्ट ट्रेडेड प्राइस। तो लास्ट ट्रेडेड प्राइस जो है वो 582.95 पे चल रहा है, हमने ऑर्डर लगाया है 582.9 पे, इसलिए अभी ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं हुआ है। तो अभी देखिए ये प्राइस जो है लगभग सेम आ गया है, तो अभी एग्जीक्यूट होगा लेकिन नहीं हुआ है। अगर आपने इस तरह से ऑर्डर प्लेस किया और एग्जीक्यूट नहीं हो रहा है तो आप उस ऑर्डर को मॉडिफाई भी कर सकते हैं। जैसे मैं इसको मॉडिफाई करके 583 कर देता हूँ मान लीजिए, ठीक है। प्राइस और ऊपर चला गया, 583.4 चला गया, तो मैं इसको मान लीजिए 583 पॉइंट फिर नीचे आ गया, तो 583 पे मैं इस ऑर्डर को मान लीजिए मैं लगा देता हूँ। तो अभी हम थोड़ा सा रुकते हैं, शायद प्राइस फिर 583 पे आ जाएगा और हमारा यह ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो हम थोड़ा सा रुक के वेट करते हैं। खैर नहीं आ रहा है तो हम इसको मॉडिफाई करके 0.5 कर देते हैं और हमारा ऑर्डर जो है अब यहाँ से गायब हो गया, यानी हमारा ऑर्डर जो है वो एग्जीक्यूट हो गया। अब ये ऊपर एग्जीक्यूटेड जो लिखा, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे देखिए ये टॉप में दिखाई देगा कि आपका ऑर्डर जो है वो एग्जीक्यूट हो गया है, वन ऑन वन क्वांटिटी किस प्राइस पे हुआ है वो लिखा है, लिमिट ऑर्डर था। तो ये ऑर्डर आपका एग्जीक्यूट हो गया। वो ऑर्डर आपको आपके यहाँ पोर्टफोलियो में आप क्लिक करेंगे और ये पोजीशंस वाले में जाएंगे। होल्डिंग वाले में आपके लॉन्ग टर्म वाले शेयर दिखते हैं और पोजीशन में आपके शॉर्ट टर्म वाले शेयर दिखते हैं। तो ये नीचे जो तीन जो दिखाई दे रहे हैं आप इन्हें भूल जाइए, ये आज के मेरे दूसरे ट्रेड हैं, लेकिन ये जो एसबीआई है ये आपने आज खरीदा है और ये आपके पास आ गया है। तो अगर आपको सिर्फ खरीदना है तो इसके आगे आपको कुछ नहीं करना है। ये आज आपको यहाँ पोजीशंस में दिखेगा, आपको कल के बाद आपको ये होल्डिंग्स में यहाँ पे दिखेगा, आज पोजीशंस में दिखेगा, ठीक है। अब ये तो हो गया खरीदने की बात। अब बेचने की बात, कोई भी शेयर आपको बेचना हो, चाहे जैसे ये आज खरीदा है आप इसे भी यहाँ पे एग्जिट पे क्लिक करके बेच सकते हैं, या पुराना कोई शेयर खरीदा हो जैसे एसीसी, इसमें भी आप एग्जिट से क्लिक करके वही तरीका है, intraday, long term, market limit, यहाँ पे आप प्राइस लगा के बेच सकते हैं। तो जैसे अभी हमने एग्जाम्पल के लिए हमने जो एस बी I N जो खरीदा हमने, वो देखिए हमने कितने 583.45 पे खरीदा। अब अगर हम उससे एग्जिट करते हैं, मान लीजिए अभी जो प्राइस चल रहा है 582.6 प्राइस चल रहा है, तो वही मैं, मैंने लॉन्ग टर्म के लिए खरीदा था इसलिए मैं लॉन्ग टर्म का ही एग्जिट कर रहा हूँ, ठीक है। और मार्केट प्राइस, लिमिट प्राइस वही है, मार्केट प्राइस में जो भी मार्केट प्राइस देगा आपको एक्सेप्ट करना है, लिमिट प्राइस में आप अपना प्राइस लगा सकते हैं। तो मैं अपना जो है लिमिट प्राइस में इसमें लगा देता हूँ, जो भी चल रहा है वो लिमिट प्राइस लगा के मैंने सेल का ऑर्डर प्लेस कर दिया और ये बोल रहा है कंप्लीटेड। तो अभी आप यहाँ पे देखेंगे तो ओपन में कोई ऑर्डर नहीं है, एग्जीक्यूटेड में ये आपका बाय ऑर्डर था, ये आपका सेल ऑर्डर था। तो इस तरह से आपने बाय भी करना सीख लिया, सेल भी करना सीख लिया। तो अभी आप देखेंगे यहाँ से ये आपको ये सबसे नीचे देखिए एस बी I N जो है वो दिखा रहा है कि अभी ये मतलब स्ट्रांग उसमें नहीं है, ये दबे हुए उनमें दिखा रहा है। तो ये जीरो क्वांटिटी आप देखिए, क्वांटिटी जीरो, एवरेज जीरो, तो मतलब ये ऑर्डर आपका जो है क्लोज हो गया है, buying और सेलिंग दोनों हो गया है। तो इस तरीके से आप कोई भी शेयर चाहे तो इंट्राडे में चाहे तो लॉन्ग टर्म में आप buying कर और सेलिंग कर सकते हैं। सिर्फ ध्यान रखें, सेलिंग करने के लिए अगर इंट्राडे वाला है तो यहाँ पोजीशंस वाले से सेल होता है, और अगर लॉन्ग टर्म में आप होल्ड करते हैं तो लॉन्ग टर्म वाले शेयर आपको यहाँ पे इस तरह से दिखाई देते हैं। तो यहाँ पे आप क्लिक करके और एग्जिट पे क्लिक करके जो भी आपको प्राइस डालना है वो प्राइस डाल के आप सेल कर सकते हैं। बाय the way मैंने आपके लिए दो वीडियो और बनाए हैं। पहला है zerodha में लॉन्ग टर्म के लिए आप कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं और दूसरा है zerodha में आप इंट्राडे के लिए कैसे आप buying और सेलिंग कर सकते हैं जो ट्रेडिंग के लिए। दोनों ही बहुत यूज़फुल वीडियो हैं और आपको काफ़ी अच्छे से समझाएंगे कि zerodha में आप इंट्राडे या फिर लॉन्ग टर्म के लिए खरीदना चाहते हैं तो क्या एग्जैक्टली आपको करना चाहिए।